शेल मौन क्रिकेट अधिहास के सबसे बहतरीन स्पिंग गेल बास नहीं है। यह हमारा कहना नहीं बलकि कहना है इंडियन टेस लेजिंड सुनील गावस्तर का। जी हाँ दोस्तों सुनील गावस्तर ने एक टेलवेशन शोव बन ये कहा कि उनका माना है शेल मौन नहीं है क्रिकेट अधिहास के सबसे बहतरीन स्पिंग गेल बास। इस शोव पर सुनील गावस्तर से पूछा गिला कि क्या उनको लगता है स्वलगवासी शेल मौन ही है प्रिकेट इतिहास के सबसे उन्दा स्पिंग गेल बास। आया आपको बताते हैं सुनील गावस्तर ने जवाब में क्या कहा। नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता। मेरा मानना है कि मुथया मौली थरन और इंडिया के स्पिंगेल बास शेल मौन से बहतर थे। इंडिया के खिलाफ वाउन का रिकॉर्ड देखिए। वाउन ने इंडिया के खिलाफ सिर्फ एक 5 विकट हॉल चड़का रहा है। और वो भी इसलिए क्योंकि जहीद खान जोल शोलो से अपना बलाग हुमा रहे थे और इसी तरह शेन वाउन को अपना 5 विकेट मिला। क्योंकि वाउन को इंडिया के खिलाफ जादा सक्सेस नहीं मिला और इंडिया के प्लेयर्स बहुत ही बहतरी प्लेयर्स हैं स्पिन गेंग बाज के खिलाफ मेरा मानना है कि शेन वाउन सबसे बहतरी इंडिया के खिलाफ मुद्या मुल्ली को शेन वाउन से ऊपर मांगता कुछ ऐसा ही जवाब था टेंगे ग्रेट सुनीलता वस करता उनके इस जवाब के लिए उनको काफी सारा बैक्लाश फेस करना पढ़ रहा सोचल में गिलाब पर ऐसा क्यों आई आपको बताते हैं मथया मुली थरन और शेन मुआन दो नहीं टेस्ट रिकेट लेने के बाद और महीं शेन मुआन ने 708 विकेट लेने के बाद टेस्ट रिकेट को अलविदा कहा लेकिन ज़रा इस बात पर गौर फर्माएंगे, मुथिया मुली थारण ने अपने maximum test matches खेले और maximum test wickets लिये भी स्री रंका और सब कॉंटिनेंट में, एक ऐसी जगा जहाँ spin friendly conditions होते हैं वहीं Shane Warne ने अपने maximum test matches खेले Australia और England जैसे conditions में, conditions जो fast bowling friendly होते हैं, spin friendly नहीं इसके बावजीव, Shane Warne ने Australia के fast bowling friendly conditions पर गी 319 wickets चटकाई, 26 के average पर और वहीं अवे test matches में उन्होंने चटकाई 389 wickets, 24 के average पर कुन मिला के 708 wickets at a very impressive average of 25 शायद नी reasons के लिए Shane Warne को बहुत लोग मानते हैं, cricket इते हास के सबसे उंडा spin bowler, और शायद इसी लिए मिल रहा Sunil Gavaskar को social media पर इतना सादा backlash, आए आपको दिखाते हैं कुछ Twitter reactions Shocking tone deafness from Gavaskar Sunil Gavaskar is so embarrassing, not just to himself but to Indian cricket too, so according to Sunil Gavaskar, if somebody plays very good against India, he is the legend, wow, nitpicking on Warnie's stats on the day of his death feels so triggering, because of Gavaskar's stature as a cricketer, no one has felt the need to correct him ऐसे ही कई सावे और रेक्शन आए हैं Sunil Gavaskar के इस comment पर, आपकी क्या राया है, क्या आपको भी लगता है Muthayya Amundi Tharan, Shane Warne से बहुतर spin game पाज है as an all format donor, और सबसे जरूर सबाए, क्या आपको लगता है Sunil Gavaskar को ऐसा comment करना चाहिए था, Shane Warne के mod के ठीव बाद, क्रिकेट की latest खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए, स्पोर्स की राक्रिकेट को, अगर आज का वीडियो पसंद आया, तो लाइक और शेयर सिरूर कीजिए का, मैं आपको दोस्त को रट रॉल, बहुत जग बता है